प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में रजिस्ट्रेशन में लाभार्थी के फिंगर कैप्चर के वक्त जो एरर आ रही है उसका सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको मिलेगा। वीडियो के एक भी स्टेप को मिस ना करें। एरर में यहाँ यूआरएल में क्या लिखे, यूआरएल टाइप करके ओके करने के बाद सर्विस नॉट अवेलेबल की एरर, वेरीफाई बायोमेट्रिक के बटन पर क्लिक करने के बाद फिंगरप्रिंट डिवाइस में लाइट ना होना। एरर के सॉल्यूशन के लिए गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करें, सेटिंग पर क्लिक करें, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करें, क्लीन ब्राउजिंग डेटा में एडवांस में ऑल टाइम सिलेक्ट करके क्लियर डेटा कर दे, जिससे आपके कंप्यूटर के ब्राउजर में काम ना आने वाली हिस्ट्री, कुकीज जैसी बेकार सारी फाइलें डिलीट हो जाएगी। अब टास्क बार में सर्च में सर्विसेज सर्च करें, सर्विसेज पर क्लिक करें, सर्विसेज के मेनू में मंत्रा एवीडीएम सर्च करें, साइड में रीस्टार्ट बटन पर क्लिक करें। नीचे देख सकते हैं आरडी सर्विस रीस्टार्ट हो चुकी है। अगर आपके कंप्यूटर में आंखों के आइरिस डिवाइस के ड्राइवर इंस्टॉल है तो भी एरर आती है, तो मंत्रा M I S hundred V two पर क्लिक करें और उसे साइड के स्टॉप के बटन पर क्लिक करके स्टॉप कर दे। आंखों के आइरिस डिवाइस के ड्राइवर इंस्टॉल हो तो ही स्टॉप करे, दूसरे अन्य ड्राइवर को स्टॉप ना करे। अब फिर से मंत्रा एवीडीएम पर क्लिक करें और रीस्टार्ट के बटन पर क्लिक कर के आर डी सर्विस रीस्टार्ट करें। अब ब्राउजर में H T T P S double colon double slash P M Vishwakarma dot G O V dot in slash check M F S dot H T M L link open करें, चेक सर्विस पर क्लिक करें, डिवाइस कनेक्ट है कि नहीं वो देखे, इस लिंक को कॉपी करें और जहां यू आर एल मांग रहा है उसमें इन तीनों में से कोई भी एक लिंक को टाइप कर के ओके कर दे। अब वेरीफाई बायोमेट्रिक पर क्लिक करें, सक्सेसफुल फिंगर कैप्चर होगा।
ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।